Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ Delhi का फेमस फूले फूले सॉफ्ट कुलचे और उसके साथ ही मिलने वाले छोले की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत ही डिलीशियस डिश है और आसानी से घर पे बनाया जा सकता है। रेसिपी बनाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें। चलिए फिर आज की झटपट बन जाने वाली रेसिपी Chhole Kulche बनाते हैं। सबसे पहले छोले बनाएँगे। छोले बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कप काबुली चना और एक कप काला चना लिया है। वज़न में ये लगभग 200 ग्राम है। इसे मैंने चार घंटे पहले पानी में भिगोने के लिए रख दिया था। काला चना डालने से छोले का टेस्ट बढ़ जाता है और इसका कलर भी अच्छा आता है। अब इसे तीन से चार बार साफ़ पानी से धो लेंगे। अब इन चनों को प्रेशर कुक करेंगे। कुकर में चने डालने के बाद इसमें दो कप पानी डालेंगे या पानी उतना ही डालें जितने पानी में चने डूब जाएँ। अब इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से चना जल्दी गल जाएगा। अब इन चने में थोड़ा खड़े गरम मसाला डालेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो तेज़ पत्ता लिया है, दो टुकड़ा दालचीनी का, दो बड़ी इलायची जिसे हल्का कूट लिया है और एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे। खड़े गरम मसाले इस तरह डालने से सारा फ्लेवर चने में अच्छे से आ जाता है। अब इस पर ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम पे इस पर छः सीटी आने देंगे, जिससे चने अच्छे से नरम पड़ जाएँ। जब तक छोले वाले चने पकते हैं, हम कुलचे का डो बना लेंगे। इसके लिए एक बोल में 300 ग्राम मैदा लेंगे। अब इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे, एक छोटा कटोरी दही। दही हल्की खट्टी होनी चाहिए। अब इसमें दो छोटा चम्मच मिल्क पाउडर डालेंगे। मिल्क पाउडर डालने से ये सॉफ्ट बनती है। अब इसमें एक छोटा चम्मच चीनी डालेंगे। ये पीसी हुई चीनी है। चीनी डालने से कुलचे का कलर अच्छा आता है। अब इसमें एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे और फिर इन सारी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये इंस्टेंट कुलचे की रेसिपी है, जिसे आप झटपट कभी भी बना सकते हैं और इसका टेस्ट भी यीस्ट वाले कुलचे की तरह होता है। डो अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें एक इनो का पैकेट डालेंगे और इनो को एक्टिव करने के लिए थोड़ा पानी डालेंगे और डो को अच्छे से गूँथ लेंगे। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका डो बनाना है। इसका एकदम सॉफ्ट डो बनाना है, पर पानी एक साथ न डालें। इसका डो बनाने के बाद अब इस डो को सरफेस पे लेंगे और इसे पाँच से छः मिनट तक पटक पटक के इसी तरह गूँथ लेना है। इससे कुलचे बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। इसे इस तरह मलते समय सूखा मैदा डस्ट नहीं करना है। अगर चाहिए तो थोड़ा हाथों पर तेल लगा लें। डो को मलते हुए लगभग छः मिनट हो चुके हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट भी हो गया है। अब हाथ पे थोड़ा सा तेल लेके इसे इस तरह गोल कर देंगे ताकि ये अच्छे से फर्मेंट हो सके और फिर से उसी बोल में रखेंगे जिसमें आटे का डो बनाया था और इसे ढक के पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये थोड़ा फर्मेंट हो जाए।
इमली का पल्प बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम इमली लिया था, जिसके बीज निकालने के बाद एक घंटे पहले भिगोने के लिए रख दिया था। इमली के पल्प को छोले में डालने से छोला और भी फ्लेवरफुल हो जाता है। street food वाले इसे डालते हैं, इसलिए उनका छोला काफ़ी टेस्टी लगता है। अब इस भिगोए इमली को इस तरह स्पून से मैश कर देंगे। अगर चाहे तो इसे मिक्सर में ग्राइंड भी कर सकते हैं। अब ये अच्छे से मैश हो गई है, अब इसे छान लेंगे। इसे इस तरह एक बर्तन में छन्नी रख के छान लेना है। इससे इसका पल्प अच्छे से निकल जाएगा और छानने के बाद जो इमली का हिस्सा हमें नहीं चाहिए वो निकल जाएगा। इस तरह से इमली का पल्प हमें छान लेना है। चने अच्छे से पक गए हैं। छोला बनाते समय कभी भी चनों को पूरा नहीं गलाना चाहिए। अगर चने ज़्यादा गल जाएँ तो छोलों में टेस्ट कम आता है। छोले के चने को इतना ही पकाना चाहिए कि हाथ से प्रेस करने के बाद ये अच्छे से मैश हो जाएँ। अब इन चनों में जो खड़े गरम मसाले डाले थे, इन्हें निकाल के साइड कर लेंगे। अब इन चनों को एक बोल में निकालेंगे। बोल में निकालते समय मैंने चने का पानी थोड़ा सा साइड कर दिया था और इन चनों को इस तरह से हल्का हल्का मैश कर देंगे। इससे छोले की ग्रेवी भी थिक होती है और इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है। चनों को मैश करने के बाद अब इसमें आधा छोटी कटोरी इमली का पल्प डालेंगे, जिसे बना के पहले से ही रखा था, और इसे भी चने में अच्छे से मिक्स कर देंगे। छोले बनाने के लिए एक बर्तन को गर्म करेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाए, अब इसमें एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे। हींग डालने के बाद अब इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसे तेल में तब तक भून लेंगे जब तक ये हल्के नरम न पड़ जाए। प्याज हल्के नरम पड़ चुके हैं। अब इसमें एक छोटा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक लहसुन डालेंगे। आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। और इन सबको ऑयल में तब तक भुनेंगे जब तक इनका कलर हल्का गोल्डन न हो जाए। प्याज हल्के गोल्डन हो चुके हैं। अब इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। आप चाहे तो टमाटर को पीस के उसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। टमाटर अच्छे से गल जाए, इसके लिए इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डालेंगे और एक छोटा चम्मच फ्रेश हरा धनिया बारीक कटा हुआ डालेंगे और इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर ढक के इन्हें दो मिनट तक पका लेंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए। जब तक टमाटर गल रहे हैं तब तक छोले का मसाला बनाएँगे। इसके लिए एक बोल लेंगे, इसमें दो चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि ये ज़्यादा तीखा भी नहीं होता है और इससे कलर काफ़ी अच्छा आता है। अब इसमें आधा छोटा चम्मच काला नमक डालेंगे। अब इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर छोले को और भी टेस्टी बनाता है, इसलिए इसे स्किप ना करें। अब इसमें एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। ये छोले का कलर और फ्लेवर दोनों ही बढ़ाता है। अब इसमें एक चौथाई चम्मच कसूरी मेथी का पाउडर डालेंगे।
और इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर भी डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ड्राई मसाला अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद अब इसमें चने का बॉयल किया हुआ पानी डालेंगे, जो निकाल के रखा था। और सारे मसालों को इस पानी में अच्छे से मिक्स कर लेना है। टमाटर अच्छे से गल जाने के बाद अब मसाले इसमें डाल देंगे और इन मसालों को दो से तीन मिनट तक ढक के पका लेंगे। मसाले जब अच्छे से पक जाए, अब इन चनों को इन मसालों में डाल देंगे और इन्हें दो से तीन मिनट तक ढक के मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे ताकि चनों में सारे मसाले का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। छोले अच्छे से पक चुके हैं, इनका कलर देखिए, लग रहे हैं ना बिल्कुल street food वाले छोले। इन छोलों में ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, ये थोड़े थिक ही होते हैं। ये छोले अभी बन के तैयार नहीं हुए हैं, अब इनका तड़का बनाएंगे। सबसे पहले हम एक बोल में उतना ही छोला लेंगे जितना हमें सर्व करना है, क्योंकि हम छोलों को तड़का इसी में देंगे। छोले का तड़का बनाने के लिए एक पैन को गर्म करेंगे, उसमें एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाने के बाद इसमें आधा छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, स्लाइड चॉप्ड अदरक और तीन से चार स्लाइड चॉप्ड हरी मिर्च डालेंगे। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है तो इसमें हरी मिर्च कम कर सकते हैं। और इस तड़के को तेल में अच्छे से भून लेंगे। अब इस तड़के में अच्छा सा कलर आ गया है। अब इस तड़के को छोले में डाल देंगे। तड़का डालने के बाद इसे हल्के हाथों से फिर से मिला लें। कुलचे का डो अच्छे से फर्मेंट हो चुका है। अब इसे कुलचे बनाएंगे। कुलचे बनाने के लिए सबसे पहले सरफेस पे सूखा मैदा डस्ट करेंगे और फिर से इस डो को एक मिनट के लिए इस मैदे में अच्छे से गूंथ लेना है। डो को अच्छे से गूंथने के बाद इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और ऑयल अच्छे से मलने के बाद अब इसके रोटी जैसे पेड़े निकालेंगे और इस पेड़े को गोल कर लेंगे और इसे थोड़ा सा ऑयल लगा के बेल लेंगे। इन्हें बेलते समय सूखा मैदा नहीं लगाना है, हल्का ऑयल लगा के इसे इसी तरह चारों तरफ घुमाते हुए बेल लेंगे ताकि ये चारों तरफ से एक जैसा बेले, कहीं से मोटा और पतला ना हो। इस कुलचे को मैंने ओवल शेप दिया है, आप चाहे तो गोल भी बेल सकते हैं। अब नॉन स्टिक तवे पे इस कुलचे को एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ढक के पका लेंगे। एक मिनट पकने के बाद अब इस कुलचे को पलटेंगे और पलट के दूसरी साइड से भी इसी तरह पका लेंगे। अब इसके चारों तरफ एक छोटा चम्मच ऑयल डालेंगे, आप चाहे तो बटर भी डाल सकते हैं। और इस कुलचे को इसी तरह पलटते हुए अच्छे से पका लेंगे। kulcha काफ़ी सॉफ्ट और फूला फूला बना है और इसके दोनों साइड से अच्छा कलर भी आ गया है। kulcha अच्छे से पक चुका है, अब इसे निकाल लेंगे। अब एक दूसरा kulcha बना के दिखाती हूँ। सबसे पहले एक कुलचे की लोई निकालेंगे। अब इस लोई के ऊपर थोड़ा सा काला तिल रखेंगे, थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और फिर इसे बेल लेना है। इसे बेलते समय इसे उठा के इसी तरह चारों तरफ घुमाना है ताकि ये सरफेस पे चिपके नहीं।
और चारों तरफ़ से एक जैसा बेला जाए। kulcha अच्छे से बेल चुका है, अब इसे सेक लेंगे। इसे गर्म तवे पे एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ढक के सेक लेना है। अब इसके एक साइड से अच्छा सा कलर आ गया है, अब इसे पलट के दूसरे साइड से भी अच्छे से सेक लेंगे। अब इसके चारों तरफ़ थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और ऑयल डालने के बाद इसे तीन चार बार पलटते हुए इसी तरह पका लेंगे। ये kulcha भी अच्छे से पक चुका है, फूल के डबल हो गया है। इसी तरह सारे कुलचे बना लेंगे। कुलचे बन जाने के बाद अब उसी नॉनस्टिक तवे को गर्म करेंगे और गर्म करने के बाद उसमें एक चम्मच बटर डालेंगे। बटर डालने के बाद अब इन बने हुए कुलचों को इस बटर में अच्छे से सेक लेंगे। इससे कुलचे और भी टेस्टी लगते हैं। इस तरह से सर्व करते समय सारे कुलचों को बटर में सेक लेंगे। अब इस Chhole Kulche की जान मसाला ऑनियन बनाएँगे। मसाला ऑनियन बनाने के लिए ऑनियन को इस तरह रिंग में कट करेंगे और सारी रिंग को अलग अलग कर लेंगे। अब इसमें एक चौथाई चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर, आधा छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया और आधा नींबू का रस डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालेदार रिंग ऑनियन बनके तैयार है। अब छोले और कुलचे की प्लेटिंग करेंगे। इसकी प्लेटिंग मैंने बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल से की है। मैं इस कुलचे को तोड़ के दिखाती हूँ, ये कितना सॉफ्ट बना है। छोटी छोटी बातों का ध्यान रखा तो इसे झटपट आसानी से घर पे बना सकते हैं। मेरी रेसिपी का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज की बनाई हुई रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और आप भी इसे घर में बनाएँ और इन्जॉय करें।